अनुराग उस काली पोटली को अपने एक हाथ में पकड़ कर लंगड़ाते हुए वहाँ जाने लग जाता है। अनुराग और यक्षणी को इस तरह तड़पते हुए देख चित्रा की आँखे नम हो गई थी। उसने कभी नहीं सोचा था कि यक्षणी जो की एक डायन थी उसके दिल में अनुराग के लिए इतना प्यार हो सकता है। अनुराग बदला यहाँ पंचिम गावा कर। उस भक्षानर के अंश ने उसे बदल कर रख दिया। मैं तो अनुराग कोई कोस्ती रहती थी। उसे इस जंदगी भर ताने देती रहती थी बलकि उस बिचारे का तो कोई कसूरी नहीं था। उसकी तो बस इतनी गलती थी कि वो यहाँ पंचिम गावा गया। चित्रा की आखों में आसू आने लग गये थे। अगले इपल उसकी आखों से आसूं की धार बहने लग जाती है। वो रोने लग जाती है। कि इसी हीरे के अंदर सद्यों तक भक्षानर के अंश ने पना ली थी कि चित्रा खुद से बढ़बढाते हुए कहती है एक रोने का वक्त नहीं है जो हो गया सो हो गया उसे कोई नहीं बदल सकता है पर अब जो होने वाला उसे तु बदल सकती है तुझे जल से जल तेरे आसू पोच्टी है और वो हरा हीरा लेकर वहां से जाने लग जाती है। जैसे ही चित्रा अपना एक कदम आगे बढ़ाती है। आसू की बून के अंदर फिर से हलचल होनी शुरू हो जाती है। पापा पंचिम गाओं गए हैं तो वो उनसे इतना नाराज हो गई थी कि वो ने छोड़ कर जाने वाली थी। कभी उनसे दुबारा नहीं मिलना चाहती थी। वो उनसे नफरत करने लग गई थी। फिर यक्षिनी यहां पंचिम गाओं में क्यों आ गई। सब कुछ जानते युग बिटा, उस हीरे को छूने के बाद मुझे अनुराग के बारे में सब कुछ पता चल गया था। मुझे ये भी पता चला था कि उस हीरे को वहां पर छुपा देने के बाद कई बार अनुराग वहां पर आय था। और उसने डायन वंशी रक्षा कवच को तोड़ने की कई कोशिश की थी पर उसकी सारी कोशिश है नाकाम हो गई थी वो उस रक्षा कवच को नहीं तोड़ पाय था चित्रा एक लंबी आ भरते हुए कहती है जब मैं वापस ग्रेवियार्ट कूटी जा रही थी तो मैं बहुत घबराई हुई थी मुझे तुम्हारी फिक्र बार ब खबराय जा रही थी मैं बहुत डरी हुई थी पर जब मैं ग्रेवियार्ट कूटी पहुची तो वहाँ पर वैसा कुछ नहीं हुआ जो सब मैंने रास्ते में सोचा था चित्रा उन पलों को याद करते हुए कहती है जब मैं ग्रेवियार्ट कूटी पहुची तो मैंने हुए थे ग्रेवियार्ट कोठी में शांती चाही हुई थी पर मैं जानती थी कि ये शांती जादा देर तक कायम नहीं रहने वाली थी वो कभी भी भी भंक हो सकती थी मुझे जल से जल कुछ करना होगा चित्रा उन सारी बातों को याद करते हुए युक से कहती है पहले तो मे ही रास्ता नजर आया और वो था ग्रेवियार्ट कोठी हमेशा हमेशा के लिए छोड़ना क्योंकि मैं जान गई थी कि जिस अनुराग को बचाने के लिए मैं पहले ग्रेवियार्ट कोठी में रुकी हुई थी वो तो कपका मर चुका था अब जो बचा था वो बस भक्षान भी दे इसलिए मैंने सबर से काम किया मैंने राध ही राध एक प्लैन बनाया मैंने सोच लिया था कि मैं अगली सुबा ही तुम्हें वापस ली कर शेहर चले जाओंगी दिली लौट जाओंगी अनुराग से कह दूगी कि यहां पर मेरा पेंटिंग का काम ठीक से नहीं चल और तुम्हारी पढ़ाई भी सही से नहीं हो रही है इसलिए मैं तुम्हें वापस लीकर जा रही हूँ अब हम वहीं पर रहेंगे युग बड़ी गौर से चित्रा की सारी बाते सुन रहा था चित्रा नम लहजे के साथ युग से कहती है युग बेटा तुम हमेशा से जानने की तड़प और जधा बढ़ जाती है वो यह बात जानने के लिए उतावला हो जाता है चित्रा फिर युग से कहती है हम इनसानों को लगता है हमारे पास बहुत वक्त है पर हम ये बात भूल जाते हैं कि वक्त कभी किसी के लिए नहीं रुकता और वो वक्त मेरे लि मुझे पर हमला कर देगा चित्रा उस पल को याद करते हुए कहती है मुझे वो रात अच्छे से याद है कैसे ना होगी उसी रात ने तो मुझे तुमसे हमेशा हमेशा के लिए दूर कर दिया था यूग बेटा उस वक्त रात के दो बच रहे थे और मैं तुम्हारा और मेरा सारा सामान पैक कर चुकी थी बस कुछ मेरी पेंटिंग्स और थी जिसे पैक करने के लिए मैं अपने पेंटिंग रूम के अंदर गई थी मैं अपनी पेंटिंग्स पैक ही कर रही थी कि तभी मुझे यक्षणी की आवाद सुनाई देने लग गई वो यक्षणी तुमसे कह रही थी युगविटा बाहर आओ मैं आपका इनतजार कर रही हूँ ये आवाद सुनकर तुम उसके पास जाने लग गए थे पहले मैं भी यक्षनी की आवाज सुनकर हैरान रह गई थी पर फिर बाद में मुझे खयाल आये कि यक्षनी को तो अनुराग ने कैद कर दिया था इस आवाज के पीछे जो शक्स था, वो भी अनुराग ही था इतना ही नहीं, इससे पहले जो मुझे यक्षनी की आवाज आई थी वो भी अनुराग नहीं अपनी शक्तियों से निकाली थी मैं समझ कई थी कि तुम्हारी जान खत्रे में थी इसलिए मैं तुरंट उस कमरे से बाहर निकल गई तुम्हें ढूरने के लिए और जब मैं हॉल में पहुची तो देखा हॉल में चारों तरफ धुआ पहला है और वहीं से तुम्हारी और यक्षनी की आवाज सुनाई दे रही है उस दुएं को देखकर मैं समझ गई थी कि काला साया वहीं पर मौजूद है और बातों ही बातों में उसने मुझे अपना मकसद बता दिया था कि वो आखिर ये सब क्यों कर रहा था पहले तो मुझे लगा कि वो मुझे तुमसे दूर करना चाहता है तब ही तुम्हारी दिल में मेरे लिए नफरत भर रहा था तुम्हें मेरे खिलाव भड़का रहा था पर बाद में पता चला ये सब तो उसकी साज़िश थी उसका असली मकसद तो मेरा असली रूप देखना था जब हॉल में फैला हुआ धुआ छटा तो वहाँ पर तुम मौजूद ही नहीं थे बस कालस आया था वो मुझे छलावा दे रहा था तुम्हारी आवाज से वो कालस आया मुझे मेरे डायन रूप में देखना चाहता था वो जानता था कि मैं एक डायन हूँ इसलिए बार-बार मुझे अपने असली रूप में आने के लिए कह रहा था पर मैं भी जानती थी कि वो यक्षणी नहीं अनुराग था, इसलिए मैं भी उससे उसके असली रूप में आने के लिए बोले जा रही थी। जैसे यूग चित्रा के मूँ से इस किस्से का जिक्र सुनता है, उसे वो पूरा किस्सा याद आने लग जाता है। इस किस्से को वो उस कहानी में पढ़ चुका था। बस फर्क सिर्फ इतना था कि उस किस्से के अनुसार चित्रा उसराद पेंटिंग रूम के अंदर पेंटिंग बना रही थी, पर असल में चित्रा उसराद पेंटिंग नहीं बना रही थी, बलकि पेंटिंग को पैक कर रही यूग इस बारे में सोची रहा था कि आसू की बूंद के अंदर फिर से हलचल होनी शुरू हो जाती है कुछ दिर बाद जब चीजे सपश तजर आती हैं तो यूग देखता है कि चित्रा और काला साया दोनों हॉल के एकदम बीचो बीच खड़े हुए थे चित्रा के सिर पर चोट लगे हुई थी जिससे अभी भी खून बहे जा रहा था हाथ पैर पर भी कई सारी खरोच के निशान थे वो अभी भी दर्द से करा ही जा रही थी उस काले साय ने अपने दोनों हाथों से चित्रा का गला पकड़कर रखा हुआ था जिसे वो छुडाने की कोशिश कर रही थी पर छुडाने पा रही थी चित्रा अभी भी काले साय के सामने नाटक करते हुए उसे यक्षिनी समझकरी बाते कर रही थी उस साय ने लगपक चित्रा की गले को पूरी तरह दबूच लिया था, उसका गला लाल होने लग गया था, चित्रा दर्द से कराते हुए कहती है, मार ना है तो मार दे पर पहले सामने आ, मुझे तुझे देखना है, सामने आ मेरे अपने असली रूप में, वो काला साय यक्ष पूत्सीन की आवाज सुनाई देती है, लगता है तुझे ऐसे सामने नहीं आने वाली है, मुझे अच्छे से पता है तो कैसे मेरे सामने आईगी ? इतना कहकर वो काला साया चित्रा के गले से अपने एक हाथ की पकड़ को छोड़ देता है और उसे चित्रा के जुड़े की तरफ ले जाने लगता है जो बंधा हुआ था पहले वो काला साया अपने एक हाथ से चित्रा के जुड़े को खोलने की कोशिश करता है पर जब वो उसमें काम्याब नहीं हो पाता है तो वो काला साया चित्रा के गले से अपना दूसरा हाथ भी अटाता है और फिर अपने दोनों हाथों से चित्रा के जुड़े को खोलने की कोशिश करने लग जाता है पर चित्रा भी उसके दोनों हाथ पकड़ लेती है और उसके हाथों को अपने जुड़े से दूर करने लग जाती है जब बहुत कोशिश करने के बाद भी वो काले साय चित्रा का जुड़ा नहीं खोल पाता है तो काले साय को अपने उपर गुस्स आने लग जाता है और वो चित्रा को गुस्ते से धक्का दे देता है चित्रा दूर जाकर दीवार से टकरा जाती है और धडाम से नीचे गिर जाती है चित्रा दर्द से कराते हुए चीकती है आह चित्रा के नीचे गिरते ही उसका जूड़ा जो बंधा हुआ था वो खुल जा जैसे चित्रा के बाल खुलते हैं उसके जूड़े में से हरा हीरा भी निकलता है। जैसे चित्रा की चोटी के आखरी सिरे से बंद जाता है। जैसे चित्रा चित्रा की बाल खुलते हैं और उसे गुस्जे के साथ घुड़ने लग जाती है। कुछ दिर बाद जब हॉल के अंदर का सारा धुमा छटता है तो उसके साथ वो काला साया तो गायब हो गया था पर वहाँ पर अचानक से अनुराग आ गया था अनुराग की आँके पूरी तरह पीले रंग में चमक रही थी और वो गुस्से के साथ चित्रा को घूरे जा रहा था अनुराग चित्रा को घूरते हुए कहता है ले आ गया में तेरे सामने अपने असली रूप में अब होगा आमना सामना एक भक्षानर का एक अधूरी डायन से सदियों से है पुराने ये है यक्षिनी के कहाने यक्षिनी एक आग है यक्षिनी तेरा ख्वाब है